नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा 2023-24 के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं, यानी फॉर्म भरकर आपको दिखाने वाला हूं। अगर आपको भी एग्जाम फॉर्म भरना है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एग्जाम फॉर्म भरने से पहले एग्जाम फॉर्म को लेके दो चार खास जानकारी आपको बताना चाहूंगा। पहली बात तो है कि देखिए, महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा कक्षा छह से लेके कॉलेज तक के स्टूडेंट वो दे सकते हैं। तो ऐसे में कोई भी स्टूडेंट ये एग्जाम फॉर्म भरना चाहता है तो वो खुद नहीं भर सकता। यदि आप एग्जाम फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको अपनी संबंधित स्कूल या कॉलेज से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि ये स्कूल और कॉलेज की आईडी से ही भरे जाएंगे। अगर ये वीडियो स्कूल या कॉलेज साथी देख रहे हैं तो मैं उनको कहना चाहूंगा, यदि आप स्कूल लेवल का यानी छह से लेकर बारहवीं तक आवेदन फॉर्म भरने जा रहे हैं तो आपके पास आरबीएसई बोर्ड अजमेर की यूजर आईडी और पासवर्ड होगा, उसकी मदद से आपको भरना है। यदि आपके पास यूजर आईडी और पासवर्ड नहीं है तो संबंधित आपको यहाँ पे बोर्ड की जो ऑफिशियल मेल आईडी है, जो आप यहाँ पे दे सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूंगा। इस मेल आईडी के ऊपर आपको यहाँ पे पासवर्ड के लिए मेल करना है, संबंधित डॉक्यूमेंट आपको भेजना है, तो आपके लिए यूजर आईडी और पासवर्ड है वो प्रोवाइड करवा देंगे। उसकी मदद से आप अपना ये एग्जाम फॉर्म है वो भर सकते हैं। अभी यहाँ पे मैं स्टूडेंट को कहना चाहूंगा कि आप अपनी जानकारी के लिए इस वीडियो के साथ बने रहें कि किस प्रकार से ये आवेदन फॉर्म है वो भरा जाता है। तो चलिए आवेदन फॉर्म भरना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको आरबीएसई बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर आपको आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पे एक लिंक दिखाई देगा, बोर्ड मेन एग्जाम 2024। इस लिंक पे क्लिक करना है। इस तरह से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको अपने स्कूल का कोड और पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है, फिर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो आप अपने स्कूल की आईडी में लॉगिन हो जाओगे। अब फॉर्म भरने से पहले खास जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए, इस वीडियो में तो मैं आपको केवल फॉर्म भरने की प्रोसेस है वो बता रहा हूं। यदि आपको महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा 2023-24 के नियमों के बारे में जानना है, एग्जाम के बारे में जानना है, सिलेबस के बारे में जानना है, तो इसके लिए आप हमारी दूसरी वीडियो की मदद है वो ले सकते हैं। इस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टोटल जानकारी इस वीडियो में है वो दी है। चलिए आवेदन फॉर्म भरना शुरू करते हैं। तो जैसे आप अपने स्कूल की आईडी के अंदर लॉगिन होते हैं तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में आपको कई तरह के ऑप्शन दिखाई देते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा सर्वोदय विचार। इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। फिर से आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। यदि आप कक्षा छह से लेकर आठ तक फॉर्म भरना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक करना है। यदि कक्षा नौ से बारह तक भरना चाहते हैं तो इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद ये जो लिस्ट है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो मैं यहाँ पे कक्षा नौ से लेकर बारह तक की फॉर्म प्रोसेस आपको बता रहा हूं। हालांकि कक्षा छह से लेकर आठ तक भी सेम प्रोसेस है, तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार किसी लिंक पे क्लिक कीजिएगा।
अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से एक साधारण सा फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। यदि आपने आरबीसी बोर्ड का पहले किसी स्टूडेंट का फॉर्म भरा है तो इस फॉर्म के बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं। अब यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले स्टूडेंट की जो भी क्लास है आप अपनी आवश्यकता के अनुसार यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद इसका जो भी संकाय है, साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स है, सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आपके सामने एक समस्या आ सकती है। देखिए यहाँ पे जैसे अपन कक्षा नौ या दस को सिलेक्ट करते हैं तो फिर भी ये संकाय पूछ रहा है। हालांकि नौ दस के अंदर तो कोई संकाय होते नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पे देखिए इन्होंने संकाय दे रखे हैं, तो ये पोर्टल का एक टेक्निकल इश्यू है। इस इश्यू का समाधान हम जल्द ही करवा देंगे। लेकिन फिर भी जैसे आप नौ दस का आवेदन फॉर्म भर रहे हो तो कोई भी एक यहाँ पे संकाय वो सिलेक्ट कर लीजिएगा, इससे कोई खास फर्क वो नहीं पड़ने वाला। इसके बाद आगे यहाँ पे स्टूडेंट का नाम आपको भरना है, उसके माता पिता के नाम की स्पेलिंग भरनी है। और यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ पे स्टूडेंट का नाम, माता पिता के नाम की जो स्पेलिंग है आपको अपने स्कूल के रिकॉर्ड के अनुसार बिल्कुल सही सही भरना है, इसमें किसी प्रकार की कोई गलती आपको नहीं करनी है। इसके बाद आगे यहाँ पे स्टूडेंट की जो भी डीएवी है आप अपनी आवश्यकता के अनुसार यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी लागू होती है। अब जैसे सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे देखिए शब्दों में डीओबी आ गई। इसके बाद स्टूडेंट का जो भी जेंडर है यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा, उसका मीडियम क्या है, हिंदी और इंग्लिश है, आवश्यकता के अनुसार सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब इसके बाद यदि स्टूडेंट कोई स्पेशल कैटेगरी से है, कोई डिसेबिलिटी या शारीरिक विकलांगता का दोष है, तो आवश्यकता अनुसार कोई भी एक ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। यदि स्टूडेंट में कोई शारीरिक विकलांगता का दोष नहीं तो यहाँ पे देखिए नोट एप्लीकेबल का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर आपको यहाँ पे टिक लगाना है। इसके बाद यदि स्टूडेंट बीपीएल से तो ये नो में जवाब दीजिएगा, यदि वो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से तो ये नो में जवाब दीजिएगा। इसके बाद यहाँ से उसकी जो भी कास्ट है आवश्यकता के अनुसार सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आगे यहाँ पे स्टूडेंट का पूरा एड्रेस सही सही लिखना है और ध्यान रखना एड्रेस में किसी प्रकार की कोई कटौती नहीं करनी है, क्योंकि भविष्य में यदि स्टूडेंट का इस एग्जाम में सिलेक्शन हो जाता है तो बोर्ड के द्वारा पत्राचार किया जाएगा, लेटर वेटर है वो भेजे जाएंगे, इसलिए यहाँ पे आपको सही एड्रेस डालना है। इसके बाद यहाँ पे स्टूडेंट का कोई भी एक मोबाइल नंबर आपको डालना है और मोबाइल है वो वर्किंग वाला आपको डालना है, ऐसे नहीं कि कुछ समय बाद वो बंद हो जाए, क्योंकि भविष्य में है बोर्ड के द्वारा एसएमएस के द्वारा इसी मोबाइल नंबर पे है वो सूचना दी जाएगी। इसके बाद यहाँ पे अभिभावक की कोई मेल आईडी है तो वो भी आपको डालना है, ये भी जरूरी है, इस पर भी सूचना आने वाली है। ठीक है, इन्फॉर्मेशन डालने के बाद नीचे आना है, यहाँ पे स्टूडेंट की फोटो अपलोड करना है और यहाँ पे सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। ध्यान रखना है यहाँ पे फोटो की जो मिनिमम साइज है बीस केबी और मैक्सिमम सौ केबी होना चाहिए और सिग्नेचर की जो साइज है दस केबी से लेके पचास केबी के बीच में होना चाहिए। अब स्टूडेंट की फोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको ब्राउज का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना और जहां पर स्टूडेंट की फोटो है सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए स्टूडेंट की फोटो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगी। अगर यहाँ पे फोटो छोटी बड़ी है तो आप अपने हिसाब से ऊपर नीचे करके देखिए छोटी बड़ी है वो कर लीजिएगा, सेट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए crop and get final image, इस पर आपको क्लिक करना तो फोटो यहाँ आ जाएगी। और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए यहाँ पे ब्राउज का ऑप्शन है, इसी तरह से आपको यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड कर देना, तो देखिए सिग्नेचर यहाँ पे आ जाएंगे।
इसके बाद लास्ट में आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो स्टूडेंट का फॉर्म है वो फिल हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो फॉर्म सक्सेसफुली सेव हो चुका है, ठीक है। अब इसके बाद यदि आपको दूसरे स्टूडेंट का आवेदन फॉर्म भरना है तो इसी तरह से आपको भरना। देखिए फॉर्म फिर से यहाँ पे खाली हो चुका है, फिर से आपको नए स्टूडेंट की जानकारी भरनी। तो एक एक करके बारी बारी सभी स्टूडेंट के आपको आवेदन फॉर्म भर देना है। अब आवेदन फॉर्म भरने के बाद यदि स्टूडेंट के फॉर्म का आपको प्रिंट आउट लेना है या उसका डेटा यदि आपको चेक करना है या फिर आपकी आईडी से कितने आवेदन फॉर्म भरे गए हैं वो जानकारी यदि आपको चेक करना है तो इसके लिए यहाँ पे देखिए लास्ट में ये जो लिस्ट शो का ऑप्शन है इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से आपको यहाँ पे लिस्ट है वो दिखाई देगी। हालांकि देखिए मेरे केस में तो फिलहाल हमने एक ही स्टूडेंट का आवेदन फॉर्म भरा है, इसलिए यहाँ पे एक स्टूडेंट की जानकारी दिखाई दे रही। यदि आपने ज्यादा स्टूडेंट के आवेदन फॉर्म भरे हैं तो सभी की लिस्ट आपको इसी तरह से वो दिखाई देगी सीरियल नंबर के हिसाब से एक दो तीन चार पांच, ठीक है। अब यहाँ पे स्टूडेंट के फॉर्म को प्रिंट आउट यदि आप लेना चाहते हो तो प्रीव्यू का ऑप्शन आपको दिखाई देता है लास्ट में, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो देखिए इस तरह से फॉर्म आपको देखने को मिल जाएगा। लास्ट में प्रिंट का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो फॉर्म आप यहाँ से वो प्रिंट कर सकते हैं। यदि इसके अलावा स्टूडेंट के डेटा में आपको किसी प्रकार का कोई करेक्शन करना है, यानी फॉर्म भरते समय कोई गलती रह गई है, बाद में आपको पता चला, तो यहीं पर देखिए आपको एडिट का ऑप्शन वो नजर आएगा, ठीक है। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, फॉर्म फिर से ओपन हो जाएगा, जहां करेक्शन करना चाहते हैं वो कर लीजिएगा। इसके बाद यदि आपको ऐसा लगता है कि किसी स्टूडेंट का आवेदन फॉर्म आपने गलत भर दिया, नहीं भरना चाहते हैं, गलती से भर गया, तो यहाँ से फॉर्म को आप डिलीट भी है वो कर सकते हैं। बस फॉर्म भरने की यही प्रोसेस है और सभी भरे हुए आवेदन फॉर्म है आपको अपने स्कूल में रिकॉर्ड में रखने हैं और एक बाई पोस्ट आपको बोर्ड कार्यालय में भी है वो भेज देना है। तो इसी तरह से हम महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा 2023 के आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। शायद आप समझ गए। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। इसके अलावा इस फॉर्म को लेके आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, आपकी मदद करने में मुझे खुशी होगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।